वेलकम टो माई चनल इग्णु हेल्बक सेंटर मैंने बतकर आपको एक वीडियो में कहा था इस चीज की इग्णु कल हेलो मेनी करके सेकें लाइफ सेशन प्रोगाम किया था जिसमें बहुत सारी डीटेल दी गई है उस डीटेल के बारे मैं पूरत से डीटेल में आपको सब्सक्राइब कर अब तो कि यह सब था क्या और क्या कौन-कौन थेज के लिए के इस सारी चीज प्रोगाम जो किया गया था वह किया गया था चब्ष महीं को ग्यार बजे इसमें प्रोफेसर डौक्टर संजी पंडे असुक सर्मा और यह तीनों ड्रेक्टर है इसके आलाबा दिविजयन डिवीजन के बने सर हैं ब्लाइब दॉक्टर के पर साथ ये भी त बिजयन सर्विस डिवीजन के प्रपफेसर हैं । इसके लिए रखेगे ताकि ये उन सबी बच्चों के प्रोल्म का सेल्इूसन करे जो जिनके पास अलग लग तरह की प्रॉलम है सर्वीचेपार्टमेंट रजिस्टेशन डिपार्टमेंट इन तरह की डॉक्टर्स प्रोफेसर को इसली रखा गया ताकि सर्वीच में क्या है इस हुआ ही है रिच्ट्रेशन बच्चों को इसके तो सबसे पहले study material के बारे में उनका then counseling classes online कप्चे शुरू की जाएगी online या offline classes कप्चे शुरू की बारे मता गया then evaluation के बारे मता है कि evaluation seat का evaluation seat का क्या चल रहा है admission validity अगर खतम होई तो उसका क्या करना अब मैं कभ खतम होई से कब तक बलीड है admission submission का date क्या है क्या नहीं कैसे करना है release session की कैसी problem के बारे में क्या उन्होंने assignment and project के बारे में उन्होंने क्या कहा इसके अलाबा promotion and exam fees के बारे में क्या कहा उन्होंने इसके साथ साथ न्यू एस्टुएंट जो आए हैं उनके लिए क्या आपडेट आई हुई है इसके लाज इगनु ऑफिसर इन्फो रिवर एड़िशन लाजट एंड न्यू एड़िशन ही क्या सीन है यह सारी डिटेल इस लाइफ सेशन में बताया गया है अब मैं एक एक करके डिटेल आपको बताना सुरू इस्टार्ट करता हूँ चलते हैं सबसे पहले फर्स टेप पर कहा कि एस्ट्री में जिन बच्चों का एड़िशन जनुरी में हुआ है या फिससे पहले जुलाय में जि इसका उन्हें ने रिजन दिया है कि पोस्ट ऑफिस बंध है ट्रांसपोर्ट की बहुत सारी प्रॉलम चल रही है इसके साथ आरसी और जो स्टेडी सेंटर रिजिनल सेंटर और इसके दोनों ही क्लोज है इस कारण से बुक पहुंचने में बहुत सारी बाधाय आ रही है कई जिगा पोस्ट ऑफिस खुले भी है तो वर्किंग डेस पूरी तरह से नहीं है सब वीक में दो दिन वर्किंग है इस तरह की चीजार जिसकान से वर्ष्ट एस्टेडी मेटरिल पहुंचने में देरी हो रही है धेरी रही है पहुंच जाएगा लेकिन तब तक अगर बुक सब्सक्राइब नहीं पहुंचती है तो आप एक ज्यान कोस के थुरू आप बुक की सॉप्ट कोफी डाउनलोड कर सकते हैं वहां से आप अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं यह सब्सक्राइब के बारे में इन्होंने बताया ठीक है अब हम चलते साइकंड पेनोंने क्या इस चीज का डिटेल भीज दिया जाएगा यह इन्होंने कहा है कि दिल्ली की आर्सी वन ने कहा है जीज की नॉमले हम जल्दी ही इसके क्लासे इस कॉंसलिंग शुरू करने वाले हैं लेकिन इसके साथ बच्चों के लिख उसकवरी यह है कि इसमें कोई भी इस्टेट की आवेलेबल होगा इसमें कोई बेस्ट जोन करसा और इसका क्या टाइमिंग हो उसके पूरी डिटेल आपको फर्स्ट वीक में आपको जून के फर्स्ट वीक में वेबसाइट पे अप्लोड कर जाएगा उसके बेस पे अपने कॉंसलिंग ले सकते हैं लेकिन इसमें बच्चे जादा हैं उनकी कॉंसलिंग पहले सरूप की जाएगी उसके बाद दिरेदर करके दूसरे पर जाया जाएगा तो यह इन्होंने कॉंसलिंग के लिए अच्छा कहा है कि कॉंसलिंग बहुत जली सरो ने यह सारी क्लासे लाइब ही में लेगी आपको ऑनलाइन अगर आ इंसर स्क्रिप्ट बच्चे मगवाते हैं उनको पॉस्ट ओफिस क्लोज होनी के वजए से नहीं पहुंच पा रहे हैं कई जगा पे पहुंच भी मरें कि जिनको नहीं पहुंच रहे हैं उनको कोई सुनिये बट क्योंकि यह रीवैलीसन जब हम एंसर स्क्रिप्ट के लिए तो उस वक्त हम से एक email ID भी लिया जा तो उस email ID पे आपके जो answer seat होती है वह scan करके provide कर दी जाती है तो आप soft copy पे भी अपने email address पे देख सकते हैं otherwise post office अभी close होने काँ से ठोड़ से problem हो रही है answer seat को पहुंच रहे के लिए तो guys review evaluation के बारे बारे यही चीज़ कहा है कि review evaluation seat problem हो रही है तो आप soft copy अपने email पे देख सकते हैं कि email के द्वारा भी भेजा गया यह चीज़ इसके बात एड़ीशन वेल्ड़ यह बच्चों के लिए एक अच्छी कवर आई थी ऑसलिक Roc perfectly to subscribe of the day review of the day review revision cycle रही है वह मांलवनेज़ जन बच्चों का जून 2020 में pry srk दय ऐं फ़े यांन फिर के हिसंबर 2020 ँमें एक उफर हो गया उनको ek میेंटक कर दिया इनके कप तक के लिए जून 21 0020 फोर सुज कर दिया गया है इसके सारसत इन्हों ने है कि जून जिनका वैलिट जून 2020 तक है उरका अभी तक डिसाइड नहीं हुआ है कि उनको कितने दिन तक का टाइम और दी जाए लेकिन ये है कि एक्सपार होने के बाद भी थोड़ा सा चांस आपको मिल सकता है बड़ इसके वारा हम जाए डिडियल नहीं कही गए लेकिन ये खुसकवरी है कि जिन बच्चों के लिए भी अभी टाइम एक्सेंट कर दिया गया एक बड़ी खुसकवरी इन्होंने दी है थैंक्यू गाइस इसके अलाबा है आपका असाइन्मेंट सम्मिटन का तो आपको पहले ही पता है कि अभी तक 31 माई है बट ये एक्सेंड होगा क ये आपको पता है क्योंकि मैं लास्ट उडियो में कहा था इसका डेट बहुत जल्द ही एक्सेंड होने वाले क्योंकि हमारे वाइस चांसलर नागे सरओ जी ने इस बारे में पहले ही कह दिया था कि इसका डेट एक्सेंड होगा ये डिपेंड करेगा सिच्वेशन के इसका डेट एक्सेंड होगा तो इसके लिए आपको टैंसन लेने की जुरूत नहीं है तीजे है आपका सेंबेट के बारे में इन्होंने बताए हैं इसके बाद री रजिस्ट्रेशन के प्रॉलम हां री रजिस्ट्रेशन करते वक्त बच्छों के आँसाथ बहुत सारी प् सब्सक्राइब आप आपके email address से भेजा जाता है और उस email ID के base पे ही उस OTP के base पे ही आप login कर सकते हैं बट कई बार OTP नहीं पहुंच पा रहा है mail पे नहीं मिल रहा है आपको क्या करना है उसके बारे मिनोंने बताया इनके इस तरह की switches ना थी तो आप अपने email ID से आप अपने RC या registrar को request करेंगे कि मतलब mail के थुरू आप mail करेंगे उनको और mail करके ये कहेंगे कि आपका जो login ID password है उसको reset कर दे आपके account को reset कर दे है यह बहुत simple procedure है इसको follow करना था सिर्फ mail करना है आपको RC और आश्र को उसमें बताना होता है कि सरह हम लोगिन नहीं कर पाड़े हैं तो आप उसे reset कर दीचे और उसके पासपर्ट आपको दे दिए वह से तो एडिशन के टाइम पे लोगिन पासपर mail पे मिल जाता है बड़ इनकेस इस तरह की प्रॉब्लम में नहीं मिल पारे तो आप नहीं यह काम भी कर सकते है इससे आपकी रिएश्यों की प्रॉब्लम माक्सिम होत्तक सॉल्व हो जाएंग प्रजेक्ट के लिए इन्होंने काई कि प्रजेक्ट आपको जो पॉर्टल दी गई है और आन पॉर्टल आपको उसको थ्री ही सब्मिट करनी है उसके लिए पूरे इंडिया का एक ही पॉर्टल होता है सब्मिट करने के लिए तो उस पॉर्टल पर ही जमा करना है इसके बा Зभी है कि आपको मिल के थूझ अगर आर सी ने कहा है आपको कि गूगल फ्रम के थूझ आप समिट कित गूगल के थूझे सम्मिट होगा बॉरकिंग्टरिक है कि आनदर स्वेवर्किं इनको होता है तौ रपीस में कभी बाटS सकते हैं तो इनका यह है कि assignment और किस तरह submit करनी है दो मैतर online कई जिगा पे अभी अभी पी कई जिगा पे off-line assignment submit हो रहे हैं लेकिन maximum पर online submit हो रहे हैं तो online या तो mail के तो या Google form के तो submit हो रहे हैं चलिए seven हो गया हम चलते next पे next है हमादा promotion पर उनके लिए जो लाश्य प्रमोट हो गयते लेकिन उनका फीस का क्या हुआ एंके लिए खुसकरी है कि बहुत जल्दी वह जल्दी आजाएगी बहुत ज़्यादा नहीं थी लेकिन यह कहा है यह बहुत जल्दी इसके आज़िक्स का जाएगा ठीक है गाई अब नेक्स पे चलते हैं अब आती न्यू एस्ट्रेंट न्यू एस्ट्रेंट जो अभी एडिविशन ले रहे हैं जिन्होंने जन्री में लिया उनको बहुत सारी प्रवल्म कि क्यों के इस्ट्री सेंटर खुले नहीं है डिजन सेंटर बंद है तो उन बच्चों को बहुत सारी चलते वीडियो के थुरू आपको बताया जाएगा कि नियू एस्ट्रेंट को कब क्या करना होता है कब असाइन्मेंट सब्ट करने होते हैं कब इनके अंसलिंग होगी कब इनके एक्जामिसन फर्म वड़ेंगे यह चोटी चीज़ वीडियो के थुरू उनको या तो लाए नहीं बहुत जल्दी आपके आपके आपकी अच्छी के लिए कुछ एगनू करता जा रहा है वह भी अच्छी बात है ओके इसके बाद एक चीज़ है आसने मांक्स का अगर आपके असाइन्मेंट मार्क्स मान लीज़े आपने लास्ट एर दिया या जून में दिसंब है देख लेकि अपडेट हुआ है या नहीं इनकेस नई हुआ है तो वो आपने convenience सब्लें सब कोपी देनी है अगर उन्हें आउनलाइन समिट किया तो मेल आया होगा मेल की डिस्टिप्रिन को सो करनी है और इसके बाद ग्रेट का अभी का प्रजेंट टाइम का एक स्टेटस की कोपी स्क्रीन सॉट लेकि उस मेल में अटैच करके अपने आर्च को मेल कीची मार्क्स डेफ अफीसल इंफरमेसन सबसे बाद इगनू की ओफिसली इंफरमेसन आपके मुवायल पे बच्चे कहते कि सरahan diagnostic को आपडेट नहीं आ रहा है मॉवायल मैसीज नहीं आ रहे मैयल नहीं आ रहे कुछ भी यह उसके लिए इन्होंने कहा है कि आप हमारे Ignoo के वेफसाइट जो है उस वेफसाइट पर रेगुलर विजिट करते रहें इसके अलाबा आपके RC का Facebook पेज है या हमारे इगनु का Official Facebook पेज है उस पेज पर आप continue विजिट करते रहें वहां से हम आपको अफडेट करते रहेंगे यह है आपका 11 अफडेट यह अब हुआ है इसमें कोई चेंजिस नहीं हो है इसके बात लास्ट है नईवंकि ने पहले ही कह दिया था कि नियू एडेविशन इस टार्ट हो जाएंगे आपकी जून फर्स्ट वीग में आपका नियू एडविशन शूरू हो जाएगा तो तब तक जिन बच्चों के अपनी चीज़े देखनी है वो देख सकते हैं डॉक्मेंट सब रेडी करने हैं रेडी किजिए क्योंकि निवर बहुत चल्दी स्टार्ट होने वाले हैं गाई सश्ट्राष्ट होने के लिए यह आपके पर जिन्थ हैं इसमें सब कुछ मैंने कह दिया इसके बहुत जल्दी वह आपके पास आ जाएंगी यह गाइस नहीं चीज़े टाइंक यू इस वीडियो को देखने के लिए अगर इस वीडियो मागे कोई हैं फो रही है तो आप प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइक कीजिए साथी उन बच्चों को भी इसका इस वीडियो को ल हम अप्डेट देने की कोसिस करेंगे थैंक यू गाइज थैंक यू सो मच वाचिंग इस चैनल थैंक यू सो मच माई देर फ्रेंड